हलो आन वेलकम टू माया पूरी कर्ट लेट एस एंटेटेन यू विट सम बॉल्लीवूट की गप्षप अप्रस सनी लियॉन को आज भी एक अडल्ट स्टार होने का टाग मिलता है और 13 साल इंडस्ट्री में पूरे होने के बाद भी आखिस सनी लियॉनी के उपर से ये टाग क अब इस पर सनी लियॉन ने खुल कर बात की है और ऐसे सवाल पूछने वालों को लताड़ा भी है आई ये इस वीडियो में देखते हैं आखिर क्या कुछ कहा सनी लियॉन ने बॉल्वुड आक्ट्रस सनी लियॉन पिछले कई सालों से बॉल्वुड फिल्मों में काम कर रही है। सनी साल 2011 में सल्मान खान के रियालिटी शो बिग बॉस फाइव में मिज़राई थी। और इस शो में सनी को लोगों ने काफी पसंद किया था। वहीं इसके अगले साल 2012 में आक्ट्रस ने फिल्म जस्म टू के जरिये इंडस्ट्री में अपने कदम रखे थे। और इसके बाद सनी लियॉन शूट आउट अट वडाला रागिनी MMS2 जैसी कई फिल्मों में नजर आई। और अपने छोटे से करियर में ही सनी लियॉन बॉलिवुड का एक जाना माना नाम बन गए। हालंकि फिल्म इंडस्ट्री में यूं तो सनी लियॉन को 13 साल हो गए हैं लेकिन अभी तक उन्हें अडल्ट फिल्म स्टार का टाग दिया जाता है। और इस बात से सनी लियॉन काफी जादा परेशान है। वही हाल ही में सनी लियॉन ने गलाठा इंडिया को दी एक इंटर्व्यू में अडल्ट स्टार का टाग मिलने पर अपनी चुपी थोड़ी। आक्ट्रिस ने कहा मुझे लगता है कि भारत में मेरे शुरुआती समय में लोगों का मेरे लिए इस तरह की टैक का इस्तमाल करना अपेक्शित था। ये पूरी तरह से नॉर्म था लेकिन मुझे ये अब ये और भी जादा परिशान करता है क्योंकि हम अभी तक इसके बारे में बात कर रहे हैं मुझे इस इंडिस्ट्री में 13 साल पूरे हो गए हैं अगर आप इसे जाने नहीं देंगे तो हम सब आगे कैसे बढ़ेंगे। कि ये बात हर कोई जानता है और ये कुछ ऐसा है जो मेरे जीवन में घटित हुआ है हम सभी ने अपने जिन्दगी में बहुत काम किया है और अपने अपने तरीके से आगे बड़े हैं मुझे लगता है कि अब ये अजीब है कि कोई प्रकाशन इसका उप्योग लोगों को एट्रैक्ट करने के लिए करता है आपको बता देकी सनील आउन बॉल्इवुड में एंट्री से पहले अडल्ट फिल्मों में काम करती थी हालांकि बात में उन्होंने अपने इस कर्यार को छोड़ कर बॉल्इवुड में डेब्यू किया था और आज किस इंदुस्ट्री मे लोग उने बेहत पसंद करते हैं और उनके काम के सरहाना भी काफी करते हैं